बहुत सालों पहले भारत में कई ऋषि मुनि रहा करते थे, जो काफ़ी वक्त तक तपस्या किया करते थे। ऋषियों ने अस्त्र प्राप्त किए और उन अस्त्रों की पीढ़ियों ने रक्षा की। वानर अस्त्र, नंदी अस्त्र, अग्नि अस्त्र को मिलाया तो एक महाअस्त्र बना Brahmastra. Brahmastra के तीन अलग टुकड़े हो चुके हैं और यह तीन अलग अलग लोगों के पास है, जो उनकी रक्षा कर रहे हैं। पर कोई है जो उन सभी हिस्सों को पाकर Brahmastra को दोबारा जोड़ना चाहता है। पर अगर टुकड़े जुड़ गए तो दुनिया का विनाश हो जाएगा। अगर ऐसा हो गया तो दुनिया कैसे बचेगी और कौन उसको बचाएगा? तो यही है Brahmastra का पार्ट फर्स्ट, Shiva. तो Movie स्टार्ट करते हैं और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। कहानी शुरू होती है अमिताभ बच्चन की आवाज़ से, जहां वे पुरानी कहानी सुना रहे होते हैं। ये कहानी है उन्हीं ऋषि मुनियों की जिन्होंने घोर तपस्या कर पाया था एक वरदान। जब दुनिया से एक ब्रह्म शक्ति टकराई तब अस्त्रों का जन्म हुआ। ब्रह्मांड में पहले से ही बहुत शक्तियाँ थीं और जब इसमें और शक्तियाँ जन्म ले रही थी जो निर्माण व विनाश दोनों कर सकती थी, बिल्कुल शिव भगवान की तीसरी आंख की तरह। ऋषियों ने बड़े प्रयत्न कर उस शक्ति को शांत कर दिया। तब हिमालय की श्रृंखला पर सबसे शक्तिशाली अस्त्र Brahmastra का निर्माण हुआ। तब से वे ऋषि ब्रह्मांश के नाम से जाने जाने लगे, जिन्होंने उन अस्त्रों की रक्षा की थी। अब कहानी आती है वर्तमान में, जिसमें रणबीर कपूर, जिसका नाम Shiva है, वो दिखाई देते हैं। वह अपनी शक्तियों से बिल्कुल अनजान हैं, पर उनके सपनों की वजह से उन्हें ऐसा लगता है जैसे वह इन सबसे जुड़े हुए हैं। अपने सपनों में वह Jor, जुनून और Raftaar को धुंधला महसूस करता है। ये वे लोग हैं जो Brahmastra के टुकड़ों को ढूंढ रहे हैं और उन्हें एक ब्रह्मांश के आदमी मोहन के बारे में पता चलता है। उन तीनों को यह विश्वास है कि मोहन के पास एक टुकड़ा ज़रूर है। मोहन, जो कि शाहरुख खान है, पेशे से एक साइंटिस्ट होते हैं। Jor, जुनून और Raftaar मोहन के घर घुसकर लड़ने लगते हैं, जहां उन्हें पता लगता है वानर अस्त्र मोहन के पास है, जिसकी वजह से वह बहुत तेज़ी से कहीं भी जा सकता है, वह ऊंची उड़ान व हाई जंप कर सकता है। पर जुनून मोहन को काबू कर लेती है। Shiva की अचानक आंखें खुलती हैं। आज दशहरा है, नवरात्रि का आखिरी दिन, और पार्टी भी चल रही होती है। इसी पार्टी में Shiva को Isha दिखाई देती है। Shiva को Isha से देखते ही प्यार हो जाता है। Shiva Isha से बात करने के लिए पार्टी के बाद Isha का पीछा करता है। Isha से बात करके Shiva को पता चलता है कि Isha लंदन में रहने वाली बड़े घर की लड़की है। काफ़ी देर बाद बात करने के बाद Isha Shiva को उसके साथ बर्थडे पार्टी में चलने के लिए कहती है, पर Shiva यह कहकर मना कर देता है कि कोई उसका वेट कर रहा है। Shiva Isha को साथ चलने के लिए कहता है। Isha के मान जाने पर वे दोनों Shiva वाली पार्टी में जाते हैं। यह पार्टी अनाथ आश्रम के बच्चों की होती है। Shiva भी एक अनाथ है और उसी आश्रम में पला बड़ा होता है। पार्टी में Shiva व Isha बच्चों के साथ डांस करते हैं। तब Shiva Isha को बताता है कि उसकी माता उसके पैदा होने के एक साल बाद उसे छोड़कर चली गई थी। वह उसके पिता उसके पैदा होते ही चल बसे थे। तब से वह अनाथ आश्रम के बच्चों को अपनी फैमिली मानकर उनके साथ खुश रहता है।
बातों बातों में वे एक दूसरे को पसंद करने लगते हैं कि Shiva को फ्लैशबैक में Jor Junoon Raftaar मोहन के घर में दिखाई देते हैं और वे मोहन से Brahmastra का एक टुकड़ा ले चुके होते हैं। मोहन उन्हें एक और टुकड़े के बारे में बता देता है जो कि अनीश शेट्टी के पास था, पर अभी भी एक बचे हुए टुकड़े के बारे में उन्हें कुछ पता नहीं होता। लेकिन इससे पहले उन्हें पता चले, मोहन कुर्सी समेत ऊपर से नीचे कूद जाता है। अगली सुबह Shiva Isha को मिलकर यह सब बताता है कि उसने अपने सपने में मोहन को कूदते देखा और आज न्यूज़ में उसके सुसाइड की न्यूज़ आई है। वह Isha को बताता है कि मोहन को Jor Junoon Raftaar ने मारा है। पुलिस वाले इस बात को नहीं मानेंगे, इसलिए वह पुलिस के पास भी नहीं जा सकता। पर Isha Shiva से कहती है कि उसे Shiva पर पूरा भरोसा है। Shiva उसे बताता है कि अब वे तीनों अनीश शेट्टी को मारने के लिए जा रहे हैं। अनीश शेट्टी इस वक्त बनारस में हैं, तो वो दोनों अनीश को बचाने के लिए बनारस पहुंच जाते हैं। दोनों एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड कर रहे होते हैं कि Shiva के हाथ में आग लग जाती है और Isha घबरा जाती है। तब वह Isha को बताता है कि उसे आग से डर नहीं लगता, उसका आग से हाथ नहीं जलता। ये बात उसने किसी को नहीं बताई होती। तभी Shiva की नज़र Jor Junoon और Raftaar पर पड़ती है। Shiva उनके पास जाता है और उनके बीच एक बड़ी फाइट होती है। उसी समय अनीश आकर Shiva व Isha को बचा लेता है। यहाँ पता चलता है कि अनीश के पास नंदी अस्त्र है और दूसरा टुकड़ा भी उसी के पास है। अनीश वह टुकड़ा Shiva को दे देता है। Shiva व Isha को आश्रम वापस जाने को कहता है क्योंकि उसे पता है कि इस टुकड़े को आश्रम जाना ज़रूरी है। अनीश Shiva और Isha को आश्रम वापस जाने को कहता है क्योंकि उसे पता है कि इस टुकड़े का आश्रम जाना ज़रूरी है। Jor और Junoon Shiva व Isha को मारने आने लगते हैं कि अनीश उन्हें आश्रम भेज देता है। अनीश अपने नंदी अस्त्र का इस्तेमाल करके बचने की कोशिश करता है कि Junoon अपने रक्षा कवच में आ जाती है और वे खाई में गिर जाते हैं। Jor व Junoon तो बच जाते हैं पर अनीश मर जाता है। Raftaar Shiva व Isha का पीछा कर रहा था क्योंकि उसके पास मोहन का वानर अस्त्र था तो वह तेज़ी से भाग सकता था और हाई जंप भी कर सकता था। पर Shiva Raftaar को खाई में गिराकर आश्रम पहुंच जाता है, जहां Shiva और Isha अपने प्यार का इजहार करते हैं। Shiva एक गेट की दूसरी तरफ चला जाता है पर Isha उसी तरफ रह जाती है। Raftaar खाई से निकलकर Isha को मारने ही वाला होता है कि Shiva अपनी शक्ति से Raftaar को आग से जलाकर मार देता है। आश्रम के गुरुजी यह सब देख लेते हैं। गुरुजी को पता होता है कि Shiva अपनी शक्तियों से अनजान है। Shiva उन्हें लड़ाई में साथ देने से मना कर देता है क्योंकि वह Isha को खोना नहीं चाहता। पर गुरुजी Shiva से कहते हैं अगर वह अपनी मम्मी पापा के बारे में जानना चाहता है तो उसे आश्रम में ही रहना पड़ेगा और बहुत कुछ सीखना पड़ेगा। Isha वापस चली जाती है और Shiva अपनी ट्रेनिंग में लग जाता है। गुरुजी को पता है कि Shiva के पास अग्नि अस्त्र है, वह उसका इस्तेमाल कैसे करना है वह नहीं जानता, पर अग्नि अस्त्र हर प्रॉब्लम में खुद ही उसकी मदद करता है। फिर हमें Jor दिखाई देता है जिसके पास नंदी अस्त्र है और वह Isha का पीछा कर रहा होता है, पर Isha बच जाती है। Shiva को Isha के अटैक का एहसास हो जाता है और वो Isha को कॉल करता है और Isha उसे अपनी ठीक हालत के बारे में बताती है।
Isha के अटैक के कारण Shiva परेशान हो जाता है और उसे अपनी शक्तियों का एहसास होने लगता है और वह आग के गोले बनाने लगता है और अपनी शक्तियों को कैसे यूज़ करना है वह सीख जाता है। गुरुजी उसे सभी अस्त्रों के बारे में बताते हैं। नंदी अस्त्र जो कि अनीश शेट्टी के पास था, वानर अस्त्र जो मोहन के पास था, गुरुजी के पास प्रभा अस्त्र है, एक गजा अस्त्र है, नागधनुष और एक अग्नि अस्त्र है जो कि सबसे ज़्यादा शक्तिशाली है और यह Shiva के पास है। गुरुजी Shiva को देव के बारे में बताते हैं जिसके पास पहले अग्नि अस्त्र था। वह अग्नि अस्त्र का बादशाह था। उसके पास और भी अस्त्र थे। देव किसी को भी पल भर में हरा सकता था, इसलिए वह अग्निदेव के नाम से पुकारा जाता था। पर उसको ब्रह्मदेव बनना था, जो वह Brahmastra पाकर ही बन सकता था। बहुत लड़ाइयाँ लड़के वह एक दिन Brahmastra तक पहुँच गया, जिसको ऋषियों ने इतने वर्ष तक शांत रखा था। वह Brahmastra जाग गया, जिसकी वजह से धरती फटने लगी व दुनिया नष्ट होने लगी ही थी कि तभी ब्रह्मांड के हुक्म के इक्के की एंट्री हुई, जिसका नाम था अमृता। दोनों के बीच लड़ाई हुई और Brahmastra को तीन टुकड़ों में तोड़ दिया। एक टुकड़े के बारे में अब तक मालूम नहीं है। जहां देव व अमृता की लड़ाई हुई थी उस जगह को समुद्र ने अपने अंदर समाहित कर लिया, जिसमें उन दोनों की मृत्यु हो गई। Shiva उन दोनों का ही बेटा है। अब Junoon ने सभी गांव वालों को वश में करके अपने सैनिक बना लिया था। आश्रम के बारे में पता चलते ही वे उस पर अटैक करके Brahmastra के सभी टुकड़ों को ले लेंगे। अपनी सच्चाई जानने के लिए Shiva Junoon की माला को पा लेता है। उसे पाने के बाद वह एक अलग दुनिया में पहुंच जाता है, जहां उसे एक मूर्ति दिखाई देती है। इतने में Junoon को उसके बारे में खबर हो जाती है, पर गुरुजी अपने प्रभा अस्त्र से उनको रोकने में लग जाते हैं। आश्रम में Isha आ जाती है और Shiva उसे देखकर खुश हो जाता है। Isha अपने साथ Shiva का शंख लेकर आई थी। वो शंख Shiva की माँ अमृता का होता है। वह एक माया अस्त्र होता है जो मालिक के खून की बूंदें गिरने से अस्त्र में बदल जाता है। Shiva में अमृता का ही खून था, जो Shiva की खून की बूंदें पड़ने से तीसरे टुकड़े में बदल जाता है। ये तीसरा हिस्सा अमृता के पास ही होता है, पर उसने किसी को नहीं बताया होता। इतने में Junoon अपनी फौज के साथ आश्रम पहुंच जाती है। Junoon लड़कर इन सबको अपना बंदी बना लेती है। Shiva गुरुजी से आखिरी टुकड़ा मांगता है। गुरुजी Shiva को टुकड़ा दे देते हैं। Shiva Junoon के पास जाता है, पर अगर तीसरा टुकड़ा Junoon को मिल गया तो दुनिया का विनाश कोई नहीं रोक सकता। Shiva अपने अग्नि अस्त्र का इस्तेमाल कर Junoon की फौज को मारने लगता है। वह Isha के चारों ओर आग का बवंडर बना देता है ताकि वह सेफ रहे, पर Junoon जल अस्त्र से बारिश करवाकर आग बुझा देती है। यह देखकर Shiva हैरान हो जाता है। Junoon उसे बताती है कि अग्नि अस्त्र ब्रह्मदेव के पास था, तो ये Shiva के पास कैसे आया। Junoon उसे अपनी टीम में शामिल होने को कहती है, पर Shiva सच्चाई का साथ देता है।
और उससे लड़ने लगता है। Isha आखिरी टुकड़ों को लेकर वहाँ से भाग जाती है, पर Junoon उसके पीछे लग जाती है। सभी ब्रह्मांश भी लड़ने लगते हैं और जैसे ही Junoon Isha के पास पहुंचकर उसे मारने वाली होती है तो Isha ज़ोर से Shiva को पुकारती है। Shiva गुस्से में Junoon के सामने खड़ा हो जाता है। Shiva Jor को मारता है और नंदी अस्त्र उसे ले लेता है। फिर वह Junoon को मारने लगता है, पर अग्निदेव Junoon का साथ दे देते हैं, जिससे उसके ऊपर आग का कोई असर नहीं पड़ता और Junoon को Brahmastra के तीनों टुकड़े मिल जाते हैं और वह उनको जोड़ लेती है। Brahmastra के पूरा होते ही Junoon मर जाती है। फिर से वह सब रिपीट होने लगता है, धरती फटने लगती है, दुनिया तबाह होने लगती है, पर Isha दूसरी तरफ रह जाती है। Shiva अपनी जान की परवाह किए बिना Isha के पास पहुंच जाता है और उसे बचा लेता है, पर वे दोनों जानते थे कि वे मरने वाले हैं। उसी वक्त Brahmastra की सारी शक्ति Shiva के ऊपर पड़ती है, पर Shiva की शक्ति उससे कहीं ज़्यादा थी, जिसकी वजह से वो Brahmastra को काबू में कर लेता है और सब नॉर्मल हो जाता है। यह सब प्यार की वजह से ही होता है, क्योंकि अगर Shiva Isha को बचाने न जाता तो Brahmastra की शक्ति उस पर न पड़ती। गुरु जी कहते हैं कि प्यार सभी अस्त्रों में सबसे बड़ा माना जाता है। तो ये थी Brahmastra की पूरी कहानी।